हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Board Solution पे। तो आज के इस वीडियो में हम सीजी बोर्ड के यानी छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल बोर्ड के दसवीं और बारहवीं की परीक्षा किस पैटर्न पर हो सकती है, क्या आपके एग्जाम ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन, या फिर और नया पैटर्न क्या ऑब्जेक्टिव पैटर्न भी तैयार किया जा सकता है, वो सारा कुछ हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सीबीएसई ने क्या कुछ कहा है दसवीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं को लेकर, वो भी कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए सारा कुछ हम आज देखेंगे। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे जितने भी विद्यार्थी नए जुड़े हो वो सभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि सीजी बोर्ड की सारी लेटेस्ट अपडेट एजुकेशन संबंधित सारे आपको मिल सके। इसके अलावा असाइनमेंट के आंसर भी आपको चैनल के माध्यम से प्रोवाइड होते रहते हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, सभी दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करें। ठीक है, तो सीबीएसई ने क्या करा है, यहाँ पर दसवीं और बारहवीं की पैटर्न परीक्षा किस प्रकार से होगी वो सारा कुछ बताया है। इसके लिए सीबीएसई ने सैंपल पेपर भी तैयार कर लिए हैं, वो सारा कुछ हम देखते हैं। तो जैसे कि सीजीबीएसई में यहाँ पर सारी कुछ अभी फ़िलहाल ये स्थिति क्लियर नहीं है क्योंकि लगातार कोरोना संक्रमण ओमिक्रॉन के केसेस बढ़ रहे हैं। आप अपने यहाँ पर सभी राज्यों में देखेंगे तो सभी राज्यों में लगातार केसेस संख्या में बढ़ोतरी पाई गई है। तो बोर्ड परीक्षा जो है सेंट्रल, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, सेंट्रल परिवर्तित हो सकते हैं या नहीं, इस पर भी निर्णय आना बाकी है। और दसवीं बारहवीं की परीक्षा क्या आगे बढ़ सकती है, जैसे दो मार्च से निर्धारित है, तो ये सब कुछ भी इसमें है। बहुत सारी चीज़ें डिटेलिंग में दी गई है, आप इसको पूरा भी नोट कर सकते हैं। यदि आप इसको पूरा डिटेलिंग में पढ़ना चाहते हैं तो गूगल पर जाकर सर्च करें W W dot board Jankari dot com, जहाँ पर आपको पूरा डिटेलिंग भी मिल, मिल जाएगा। ठीक है, तो सीबीएसई ने कुछ क्लियर करा है, जैसे यहाँ पर सीबीएसई में क्या बताया गया है कि कोरोना, कोरोना संक्रमण यदि पीक पर रहा, मान लीजिए यदि जनवरी में इसका पीक नहीं आता है, फरवरी में आता है, तो थोड़ा सा असर हो जाएगा परीक्षाओं पर। जो मार्च में होने वाली परीक्षा है दो मार्च से, यदि फरवरी में मिड में आता है या फरवरी में आता है तो मार्च से सीधा सीधा इनकी तैयारी पे, बच्चों की तैयारी पे सीधा सीधा असर होगा। तो इसके लिए जो परीक्षा है ये कुछ हो सकती है आगे पीछे, इनका जो है टर्म वाइज, इनको जैसे सीबीएसई में टर्म वाइज कहा गया है तो ये सीबीएसई पैटर्न को भी फॉलो कर सकता है सीजी बोर्ड। ठीक है, ये सब कुछ यहाँ पर बताया गया है। तो ऑफलाइन परीक्षा यदि आयोजित करना चाह दिक्कत होगी बाद में, तो यहाँ पर ऑनलाइन के लिए भी की गई। जैसे हम सीबीएसई की बात करें, इसमें सब कुछ आपको सीबीएसई में बताया गया। जैसा पहला सीबीएसई के टर्म वन के जो एग्जाम हुए थे वो ऑब्जेक्टिव टाइप हुए थे, आपने देखे होंगे एमसीक्यू टाइप हुए थे। ठीक है, तो अब यहाँ पर जो सब्जेक्टिव टाइप सैंपल पेपर है वो भी मंडल की वेबसाइट पर अपलोड किया गया है। तो दोनों परीक्षाओं में यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बताई गई। जैसे दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षा की बात करें तो वार्षिक परीक्षा आयोजित करने के लिए हर साल केंद्र पर होती है जहाँ विद्यार्थी कहाँ रहते हैं पढ़ते हैं, लेकिन इस साल हो सकता है चेंजेस किए जाए या फिर यदि घर से दूर ज़्यादा सेंट्रल भी ना दिए जाए लेकिन आपको थोड़े पास में भी दिए जा सकते हैं। तो कुछ सीबीएसई का इस प्रकार से बताया गया। हो सकता है सीजी बोर्ड भी कुछ इसी प्रकार से पैटर्न को फॉलो करे। तो यदि ऑनलाइन एग्जाम तो बहुत मुश्किल है वैसे लेना, क्योंकि पर्याप्त साधन नहीं हो पाते हैं। हो सकता है ऑफलाइन एग्जाम कंडक्ट किए जाए ताकि सभी बच्चे को पेपर देने में आसानी हो, या फिर एग्जाम की तिथि को आगे बढ़ाकर ऑफलाइन भी लिए जा सकते हैं। तो दोनों तरीके से आपको तैयार रहना है।
जब तक कोई ऑफिशियल अपडेट ना आ जाए, आपको अपनी पढ़ाई जारी रखना है, पढ़ाई को बिल्कुल नहीं रोकना है, क्योंकि एग्जाम आपके यदि हो गए तो आपको अच्छे नंबर लाना है, तो आपको अभी से पढ़ाई की शुरुआत करनी होगी। ठीक है, तो पढ़ाई करते रहिए, अच्छे से आपको नंबर लाना है। जैसे ही कोई न्यू अपडेट आती है सीजी बोर्ड की कक्षा दसवीं और बारहवीं की, तो वो भी आपको अपडेट दे दी जाएगी। तो यहाँ पर प्रैक्टिकल परीक्षा के अंक भी सीबीएसई के लिए यहाँ पर बताए गए किस प्रकार से हो गए। ठीक है, तो मूल्यांकन जो वो होगा, तो यहाँ पर सीबीएसई ने क्लियर कर दिया है दसवीं बारहवीं की कोरोना की जो तीसरी लहर है उसके आधार पर किस प्रकार से पेपर लिए जाएंगे। ठीक है, आप इसको पूरा भी पढ़ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हमने सीबीएसई की दसवीं बारहवीं बोर्ड की परीक्षा किस प्रकार से होंगी, साथ ही सीजीबीएसई की जो टेंथ और ट्वेल्थ की एग्जाम है वो किस प्रकार से ऑनलाइन या ऑफलाइन क्या चांसेस है, ये भी हमने सारा कुछ डिस्कस करा। तो ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक भी करें, आपके साथ में जितने विद्यार्थी पढ़ते हो टेंथ और ट्वेल्थ के उन सभी को भी शेयर करें, जिससे उनकी भी हेल्प हो और वो भी अपने एग्जाम के लिए तैयारी स्टार्ट कर सकें। तो मिलते हैं ऐसे नए वीडियो में। Thanks for watching.